आज हम बात करने वाले हैं US visa interview. एक काउंटर होता है रिजेक्शन का, सब भूल जाओ, बिंदास रहो, जो होगा देखा जाएगा।
मोहित का जो एक्सपीरियंस है विद the Chinese consulate वो आपको मोहित बताएगा।
So hello guys and welcome back to another video. ये वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं US visa interview day पर आपके साथ क्या होने वाला है और आप उस दिन क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर आप यूएस आना चाहते हो और US visa interview के लिए प्रेप कर रहे हो तो ये वीडियो आपके काम आएगी।
तो गाइस आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे पर्सनल एक्सपीरियंस की कि हमारा जब visa interview था तो हमने क्या प्रिपरेशन की थी और हमने कैसा इंटरव्यू दिया था और क्या हमारे साथ हुआ था।
बिना रुके चलो शुरू करते हैं।
तो गाइस जैसे कि visa interview के लिए आप जा रहे हो तो आपको मेक श्योर करना है कि आप एक घंटा पहले visa लोकेशन पे पहुंच जाओ जहां पर आपका इंटरव्यू स्केड्यूल्ड है।
ये US visa interview है जो पर्सनल एक्सपीरियंस से बात करने वाले हैं हम, वो होने वाला है Mumbai Consulate के बारे में। हमारा इंटरव्यू कुछ 8:30 का था एंड हम वहाँ पर सेवन थर्टी, सेवन फिफ्टीन ही पहुँच गए थे, एक घंटे पहले ही पहुँच गए थे।
हाँ।
जैसे ही पहुँचे, पार्किंग वहाँ पर वैसे भी नहीं होती है, तो मेक श्योर करो आप ऊबर से जाओ या ओला से जाओ, बट वहाँ पर पार्किंग नहीं होती।
और अगर आपके साथ में कोई फैमिली मेम्बर आपको अकम्पनी कर रहा है तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। हाँ, फैमिली मेम्बर के लिए थोड़ा सा तकलीफ़ होती है, लेकिन फैमिली मेम्बर का साथ में आना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आपको आगे चल के पता चलेगा कि क्यों हेल्पफुल होता है।
हम लोग जैसे ही 7:30 पहुँच गए थे, हम कुछ 15-20 मिनट्स रुकने के बाद वहाँ पर सारे स्लॉट्स की लाइंस लगती है। हमारा स्लॉट था 8:30 का एंड अप्रॉक्सीमेटली एट ओ क्लॉक को हमारे लिए कॉलिंग आ गई थी कि 8:30 की जिसकी भी लाइन है वो आकर लाइन में रुके। तो हम लाइन में रुके और थोड़ा वेट करने के बाद जैसे ही 8:20 हुआ, उन्होंने लाइन अंदर लेना शुरू कर दी।
वहाँ पर एक डेस्क होता है वेरिफिकेशन के लिए, जहाँ पर आपका पासपोर्ट और आपका visa अपॉइंटमेंट का जो डेट है वो वेरीफाई करते हैं। वेरिफिकेशन के बाद में आप जाते हो मेन एंट्रेंस में, जहाँ पर आपका सिक्योरिटी चेक होता है।
सिक्योरिटी चेक एकदम एयरपोर्ट जैसा होता है, तो आप समझ जाओ।
तो आपको मेक श्योर करना है कि आप अपना कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपके साथ में नहीं लाते हो और इसी वक्त आपके फैमिली मेम्बर्स काम आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट उनके हाथ में रखकर अंदर आते हो।
अगर कोई फैमिली मेम्बर नहीं भी आता है तो टेंशन लेने की बात नहीं है, वहाँ पर लॉकर फैसिलिटीज़ होती है, तो सिक्योरिटी के पहले ही लॉकर फैसिलिटी होती है। आप वहाँ पर सेफली अपने सेलफोन्स या डिजिटल वॉच या कुछ भी आपका पर्सनल आइटम है जो अंदर अलाउड नहीं है, वहाँ पर आप रख सकते हो।
आफ्टर सिक्योरिटी चेक आपको लेकर जाते हैं मेन एंट्रेंस पर, जहाँ पर थर्टी टू फोर्टी सीटिंग्स होती हैं, चेयर्स लगाए होते हैं। तो आपको वहाँ पर जाके चेयर्स में बैठना है जब तक आप मेन रूम में नहीं जाते हो जहाँ पर आपका इंटरव्यू स्केड्यूल्ड है।
वहाँ पर बैठने के बाद आपको बोला जाएगा कि आपके जो भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो निकाल कर रख दो। इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स में चार ही चीज़ें आती है, पासपोर्ट, सीवीज, आई नाइन्टी फोर अगर आप जे वन पर आ रहे हो एंड आई ट्वेंटी अगर आप एफ वन visa पर आ रहे हो। ये आपके फोर इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है और बाकी भी डॉक्यूमेंट्स आप कैरी कर सकते हो। एजुकेशन, प्रीवियस एक्सपीरियंस आपको कुछ है तो आप सारे डॉक्यूमेंट्स या सर्टिफिकेट्स अपने पास रख सकते हो।
अगर आपके प्रोसेस के जो भी मेन डॉक्यूमेंट्स है वो तो आपको साथ में रखना ही है, प्लस ये जो डॉक्यूमेंट्स मोहित ने बताया वो कंपलसरी है। तो जैसे आपको वहाँ पर कॉलिंग होगी, जैसे आपको डॉक्यूमेंट्स वो लोग बताएंगे तो आपको वो हैंडी रखना है, प्लस जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है वो आपको ज़रूर अपने साथ लेकर जाना है।
ट्वेंटी या थर्टी मिनट्स के बाद वो एक पूरी लंबी लाइन होती है जिसको पूरा एक साथ अंदर बुलाते हैं वो लोग। तो हमें लगा था कि हमें वन बाय वन बुलाएंगे और इंटरव्यू ले लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है। पूरी लंबी लाइन होती है, एक साथ अंदर जाएगी। अंदर जाने के बाद फिर से सारे विंडोज़ आपको दिखेंगे, थर्टी विंडोज़ होते हैं, वहाँ पर लोग ऑलरेडी इंटरव्यूज़ दे रहे होते हैं। आप जब पीछे से जाते हो लाइन पर और जब आप सामने देखते हो तो वहाँ पर लोगों के ऑलरेडी इंटरव्यूज़ चल रहे होते हैं।
You could literally hear them saying their answers for the interview. तो वो आप थोड़ा सा पैनिक हो जाते हो, थोड़ा स्ट्रेसफुल हो जाते हो, तो वो अवॉइड करना, स्ट्रेस मत लेना।
सब भूल जाओ, बिंदास रहो, जो होगा देखा जाएगा। और उसके बाद जैसे ही आप वो लाइन क्रॉस करोगे, आप सबसे पहले करोगे अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। उसमें आपको जो भी डॉक्यूमेंट जैसे मैंने आपको बताए,
आफ्टर that वहाँ से जो आपका वहाँ, वहाँ का जो स्टाफ होता है वो आपको अलॉट करेगा कि okay now you can go to counter number thirty, आप काउंटर नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, तो ऐसे काउंटर्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं।
आप जैसे ही काउंटर पे जाते हो, फिर वो लास्ट घड़ी है जिसका बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहे थे, वो चीज़ आ गया आपके सामने, योर इंटरव्यू।
और आपके आगे ना बहुत सारे इंटरव्यूज़ ऑलरेडी ऑनगोइंग होंगे, तो आपको उनके, उनको देख के पैनिक नहीं होना है, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं अपने आगे इंटरव्यू देखते हैं कि अरे इसका visa रिजेक्ट हो रहा है तो मे बी मेरा visa भी रिजेक्ट होगा, तो ऐसे बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं लोग, तो आपको पैनिक नहीं होना है।
और जैसे कि आपको पता ही है, आपने वीडियोस या सर्च करके देखा होगा कि एक काउंटर होता है रिजेक्शन का और एक चाइनीज़ काउंटर होता है जो visa हमेशा रिजेक्ट होगा। ऐसा कुछ नहीं होता।
तो गाइस पहली बात तो हम वेरीफाई नहीं कर सकते या रिजेक्शन काउंटर है ये हम वेरीफाई नहीं कर सकते, बट हमारा जो एक्सपीरियंस है, मोहित का जो एक्सपीरियंस है विद द चाइनीज़ कॉन्सुलेट, वो आपको मोहित बताएगा।
सो, जैसे ही मैं लाइन में पहुंचा था, मेरे आगे तीन लोग खड़े थे और वो तीनों का visa रिजेक्ट हुआ था। तीनों का रिजेक्ट होने के बाद मैं बहुत नर्वस हो गया था, क्योंकि जब मैंने विंडो पर देखा तो चाइनीज़ काउंसलेट थी और मेरे सारे दोस्तों ने मुझे बोला था कि कुछ भी हो जाए उधर मत जाना, और पता नहीं किस्मत में वही लिखा था तो वही हुआ और मैं वहाँ पर पहुँच गया।
और फिर जब तीन रिजेक्शन देखने के बाद अंदर जो कॉन्फिडेंस था वो मेरा भी ख़त्म हो गया था। मुझे ऐसा था कि आज जो होगा वो होगा और नहीं होगा तो नहीं होगा, और ये सोचकर मैं भी काउंटर के आगे बढ़ा। पहले सबसे पहले विश किया और उसके बाद उसने डॉक्यूमेंट्स मांगे तो मैंने अपने पासपोर्ट दिए, सीवीज़ दिया, आई नाइन्टी फोर दिया। जैसे ही दिया उसने क्वेश्चंस करना चालू किए। तो मेरे आगे जितने इंटरव्यूज़ हो रहे थे और मेरे बाजू में जितने इंटरव्यूज़ हो रहे थे उसमें वो लोग बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चंस पूछ रहे थे और बहुत ही लिमिटेड पूछ रहे थे, तीन या चार से ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछ रहे थे। मुझे जब क्वेश्चंस के रैपिड फायर राउंड चालू हुआ <laughs> तो मैं एकदम सोच में पड़ गया। मुझे मतलब तभी कुछ समझ ही नहीं आया। वो जैसे जैसे क्वेश्चंस पूछ रही थी मैं बस आंसर दे रहा था। उसमें मोस्टली क्वेश्चंस वही होते हैं कि आप यूएस क्यों जाना चाहते हो, कितने टाइम के लिए जाओगे, क्या यूनिवर्सिटी के लिए जाओगे, क्या ट्रेनिंग प्लान है, वो सब होता है। बट जब मुझे पूछा गया तो उसमें मुझे फैमिली के बारे में, बैकग्राउंड के बारे में, मैं यूएस क्यों आना चाहता हूँ, यूएस जाकर क्या करने वाला हूँ, रिटर्न कब आऊँगा, ट्रेनिंग प्लान्स क्या है, ये सब पूछा गया। और मुझे कुछ अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी मिनट्स लग गए वो काउंटर पे इंटरव्यू देते देते। और उसके बाद जो आंसर मिला मुझे वो क्या बताऊँ आपको, वो था कि
Music to your ears.
वो था कि उसने ऐसे बहुत देखा मुझे दो मिनट और बोला your visa is approved.
<laughs>
और मैं बस thank you ma'am, thank you, thank you, thank you बोल के निकल गया वहाँ से। मुझे भी दो मिनट के लिए डाइजेस्ट नहीं हुआ जब तक मैं वहाँ से निकला नहीं कि क्या हुआ मेरे साथ, मुझे कुछ समझ नहीं रहा था। जब जब मैं बाहर निकला फिर मैंने सोचा बोला कि ओह finally my U S A visa interview is approve. ये लेवल्स है आपके यूएस Visa Interview के बारे में। भावना आपको बताएगी कि visa Interview डे पर उसका एक्सपीरियंस कैसा था।
गाइस, मेरा Visa Interview तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल था, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मेरे साथ में। तो मेरे आगे मेरे मेरे आगे एक लड़का था, उसका इंटरव्यू चल रहा था एंड उसका visa रिजेक्ट हो गया था, तो उसे देखकर मैं थोड़ा सा डर गई थी। But when I went to the counter, मुझे कॉन्सुलेट ने सिर्फ तीन क्वेश्चंस पूछे। पहले तो उन्होंने ग्रीट किया, मैंने ग्रीट किया, उसके बाद में उन्होंने मुझे तीन क्वेश्चंस पूछे कि what is my training plan, मैं कहाँ जा रही हूँ, and third is okay your visa is approved and that's it, that's all for me. मैंने जो भी प्रिपरेशंस की थी कि ये बोलूँगी, ये क्वेश्चन करेंगे तो ये बोलूँगी, तो मुझे वो सारा मौका नहीं मिला एंड थैंकफुली <laughs> वो सारा मौका मुझे नहीं मिला। तो ये तीन क्वेश्चंस, दो तीन क्वेश्चंस मुझे उसने उन्होंने पूछे, nothing related to my process, just ask me कि कहाँ जा रहे हो, कितना टाइम है, क्या प्रोग्राम है, and that's it. And he said your visa is approved. And honestly guys, वो मोमेंट पे ना रियलाइज़ ही नहीं होता कि your visa is approved उन्होंने बोल दिया है, या मेरा बहुत ज़्यादा ईजी प्रोसेस था, तो मुझे बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। और मेरा I think interview one hour में कंप्लीट हो गया था, whereas he took around one and thirty one hour thirty minutes for his interview. Visa interview के बारे में हम ये नहीं बता सकते कि कितना टाइम किसको लगेगा, it depends, it entirely depends on what consulate uh, counter you get.
क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो वो डे पर? फर्स्ट थिंग, डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखना है। सेकेंड चीज़, आपको टाइम पर पहुंचना है। थर्ड चीज़, आप जैसे ही एंटर करोगे। फोर्थ चीज़, आपको लॉकर मिल जाएंगे, सिक्योरिटी चेक होगा। फिफ्थ चीज़, आप वेट करोगे लाइन में। और सिक्स्थ, आप वेरीफाई कराओगे। एंड सेवेंथ, आप इंटरव्यू देकर क्लियर हो जाओगे। सो, जो भी इंटरव्यू देने वाला है उसको all the very best.
All the best.
I hope आपका इंटरव्यू अच्छा जाए और ये वीडियो आपके काम आए। इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। मिलते हैं आपको न्यू वीडियो पर कुछ नया इन्फॉर्मेटिव लेकर। अगर आप चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करो, कमेंट करो एंड लाइक करो। And see you on the next vlog soon.
Remember when the show goes on.